हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। गाइज आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं how to concat two data frame और two series in pandas library. So guys video को बिना स्किप के एंड तक देखते रहना और गाइज वीडियो पसंद है इसे लाइक कर देना, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। सो, हमने यहाँ पे एक फाइल क्रिएट कर रखी है जुपिटर नोटबुक के अंदर और इस फाइल का नाम हमने दिया है। सो, हमारी ये सिक्स्थ फाइल है, इसके अंदर हमने Concat फंक्शन in Pandas जो है उसको यूज करने वाले हैं। सो, हमने सबसे पहले क्या किया कि यहाँ पे इंपोर्ट किया है Pandas एज पी डी। उसके बाद हमने यहाँ पे एक क्लास ए के नाम से एक डेटा फ्रेम बनाया है जिसके अंदर नेम है और मार्क्स है, स्टूडेंट के नेम है यहाँ पे और उसके मार्क्स हैं। और यहाँ पे हमने क्लास ए को बेसिकली प्रिंट किया तो कुछ इस टाइप का आपका डेटा फ्रेम बन रहा है जिसके अंदर फाइव जो है डेटा दिए हुए हैं, ठीक है। उसके बाद हमारे पास सेकंड है हमारे पास जो कि है क्लास बी के नाम से डेटा है और जो कि यहाँ पे स्टूडेंट का नाम है और उसके मार्क्स हैं। सो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने यहाँ पे क्लास बी को भी प्रिंट किया हुआ है। सो इस टाइप से कुछ आपका आ रहा है। अब आपके पास एक Concat फंक्शन होता है पीडी के अंदर, आप यहाँ पे लिखेंगे पीडी डॉट Concat और यहाँ पे यदि आपके पास दो डेटा फ्रेम है या फिर तीन है, चार, जितने भी हैं, आप यहाँ पे सिंपल Concat फंक्शन को कॉल कीजिए और यहाँ पे पास कर दीजिए अपने डेटा फ्रेम को। हमने यहाँ पे क्लास ए को पास किया, उसके बाद क्लास बी को पास किया है। अब यहाँ पे यदि आप डी एफ को लिखेंगे, मतलब प्रिंट करेंगे और एंटर करेंगे, तो आप यहाँ पे देखेंगे कि हमारे पास यहाँ पे जो टोटल जो हमारे पास दोनों डेटा फ्रेम के अंदर डेटा था वो एक ही में अब आ चुका है। मतलब यहाँ पे आप देख सकते हो Concat हो चुका है। सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो P D dot concat function है वो कुछ इस टाइप से Concat कर रहा है। अब हम चाहते हैं कि ये दोनों जो है वो अलग अलग डिवाइड हो। यहाँ पे आप कीज पास कर सकते हो इसके अंदर। तो आप यहाँ पे क्या करो, यहाँ पे लिखो कीज, यहाँ पे कीज लिखकर इक्वल टू डालिए और यहाँ पे ऐसे करके आप लोग कीज पास कर सकते हो। जैसे हमने यहाँ पे क्या किया कि क्लास, हमने यहाँ पे क्लास ए पास कर दिया और सेकंड जो है हमारे पास जो कीज होगा उसके अंदर हम लोग क्या डाल देंगे, क्लास बी पास कर देंगे। अब आप इसको रन करेंगे तो अब आप यहाँ पे देखेंगे कि आपके पास यहाँ पे कीज बन चुकी है जो कि क्लास ए के कुछ स्टूडेंट यहाँ पे हैं और क्लास बी यहाँ पे स्टूडेंट दिए हुए हैं। सो गाइस ये चीज़ हेल्प करती है आपको डिवाइड करने के लिए डेटा को। आप अलग अलग यहाँ पे रो के अंदर डेटा को डिवाइड कर सकते हो। यहाँ पे आपको ईजिली पता चल सकता है कि क्लास ए के कौन कौन से स्टूडेंट हैं और क्लास बी के। जब भी आप टेबल बनाते हो तो ये बहुत ही ज़्यादा यूज होता है कीज जो है हमारा वो चीज़। सो अभी हमने देखा कि कैसे हम लोग Concat करते हैं विद कीज के जरिए। कीज क्या यूज होते हैं, कीज हमारा बेसिकली डिवाइड करता है डेटा को, हर एक टेबल के डेटा को अलग अलग डिवाइड कर देता है। और अब हम देखने वाले हैं कि कैसे हम लोग जो इंडेक्स नंबर आप यहाँ पे देख सकते हो जीरो वन टू थ्री फोर हुआ, उसके बाद एक कंटिन्यूअस इंडेक्स नंबर नहीं है। तो इस चीज़ को कंटिन्यूअस बनाने के लिए आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, सिंपल यहाँ पे आइए इग्नोर और यहाँ पे इंडेक्स पास कर सकते हो ट्रू। सो गाइस यहाँ पे इग्नोर इंडेक्स ट्रू पास करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो इंडेक्स नंबर वो कंटिन्यूअस वैल्यू आ रही है। पहले हमारे पास जीरो वन कुछ इस टाइप से आ रही थी, आप यहाँ पे देख सकते हो जीरो वन टू थ्री फोर, उसके बाद फिर दोबारा जीरो वन टू आ रहा था। सो, अब हमें कंटिन्यूअस हमने वैल्यू यहाँ पे देख लिया कि कैसे हम लोग कंटिन्यूअस वैल्यू को कॉन्कैटिनेट करते हैं। सो गाइस अभी हमने देखा कि कैसे रो वाइज डेटा को Concat करते हैं। अब हम लोग देखने वाले हैं कि कॉलम वाइज कैसे डेटा को Concat करते हैं। सो गाइस हमने यहाँ पे एक सी क्लास सी बनाया हुआ है, यहाँ पे आप देखो और जिसके अंदर हमने पास किया है एक सिंगल एफ नेम जो कि फादर नेम है, और यहाँ पे फादर के नेम्स आ गए हैं। ओके, सो अभी के लिए आप इसको एंटर करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे कि सिंगल कॉलम है। अब हम क्या चाहते हैं कि जो हमारा ये सेकंड वाला कॉलम था जो कि क्लास बी था उसके अंदर इस चीज़ को हम लोग कॉन्कैटनेट करना चाहते हैं। सो अब हम लोग क्या करने वाले हैं कि इस चीज़ को कॉलम वाइज कॉन्कैटनेट करेंगे। अभी तक आपने देखा था कि सिंपल हमने रो वाइज कॉन्कैटनेट किया था। सो कॉलम वाइज करने के लिए आपको सिंपल यहाँ पे एक्सेस पास करना पड़ता है। सो यहाँ पे आप एक्सेस लिखो और एक्सेस आप जीरो डाल सकते हो या फिर वन डाल सकते हो। वन किस लिए होता है? वन होता है कॉलम वाइज Concat करने के लिए। आप जब जीरो डालते हो तो वहाँ पे होता है रो रो वाइज, बाय डिफ़ॉल्ट ये जीरो होता है। सो मैं यहाँ पे फंक्शंस भी दिखला देता हूँ। आप यहाँ पे देखो जो Concat फंक्शन है उसके अंदर ऑब्जेक्ट पास करते हैं, उसके बाद एक्सेस कौन सा है, बाय डिफ़ॉल्ट जीरो होता है। और मैंने यहाँ पे इंडेक्स जो फॉल्स है उसको भी दिखलाया जो कि बाय डिफ़ॉल्ट जीरो होता है। और इसके अंदर आप लोग कीज पास कर सकते हो। सो हमने यहाँ पे तीन जो फंक्शन है इसको पास करके आपको दिखला दिया था। सो गाइस यहाँ पे आप देखो हमने क्लास बी और क्लास सी पास किया बेसिकली, और यहाँ पे यहाँ पे डी एफ करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे कि कुछ इस टाइप का आपके पास डेटा आ रहा है जो कि फादर नेम है कुछ इस टाइप से आर्यन अंशिका, ऐसे हमने यहाँ पे बेसिकली डाल दिया है। यहाँ पे देखो ये हमने अंशिका डाल दिया बेसिकली, तो इस चीज़ को हम लोग रिमूव भी कर सकते हैं। सो यहाँ पे हम लोग डाल देते हैं अनुराग, और इस चीज़ को आप लोग सिंपल एक बार रन कर लेना। रन करने के बाद इस चीज़ को भी अपडेट कर देना है। सो अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि कुछ इस टाइप का जो Concat फंक्शन है वो कॉलम वाइज काम करता है। मतलब कॉलम वाइज के अंदर आपको एक्सेस पास करनी पड़ेगी, रो वाइज है तो बाय डिफॉल्ट जीरो होता है तो उसको पास करने की जरूरत नहीं है। इग्नोर यदि करना चाहते हैं इंडेक्स नंबर तो आप लोग यहाँ पे इग्नोर इंडेक्स ट्रू कर सकते हो, तो इस चीज़ से आपको पता चल जाएगा कि जो कंटिन्यूअस जो इंडेक्स नंबर वो किस टाइप से चल रही है। सो अभी के लिए हमने क्या देखा कि कैसे हम लोग ये दो डेटा फ्रेम को कैसे कॉन्कैटनेट कर सकते हैं। सो हमने यहाँ पे row wise plus column wise दोनों तरीके से अब देख लिया। अब हम लोग सीरीज एक बनाने वाले हैं और उस सीरीज के अंदर क्या करने वाले हैं कि डेटा को कॉन्कैटनेट करेंगे। सो अभी के लिए हम लोग क्या करते हैं कि बेसिकली एक सीरीज बना लेते हैं। सीरीज बनाने के लिए आपको सिंपल इस चीज़ को कॉपी कर लो और यहाँ पे नीचे हम लोग आएंगे, यहाँ पे पेस्ट कीजिए और यहाँ पे हम लोग इसको क्लास डी डाल देते हैं और डेटा फ्रेम की जगह हम लोग को क्या पास करना है, सीरीज। ओके, हमने यहाँ पे सीरीज पास कर दिया। सो हमने यहाँ पे क्या किया, एक सीरीज बना दिया क्लास डी के नाम से और इस चीज़ को हमने प्रिंट किया। जहाँ पे आप देख सकते हो सीरीज हमने एक नया सीरीज बनाया है। अब हमें क्या करना है कि एक और सीरीज हम लोग यहाँ पे बना लेते हैं। सो आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमने दो सीरीज बनाई जो कि पी डी डॉट सीरीज जो कि स्टूडेंट का नाम है और दूसरी सीरीज हमने बनाई जो कि जिसके अंदर मार्क्स थे स्टूडेंट के। सो अब हम लोग क्या करने वाले हैं, इस चीज़ को Concat करेंगे। तो इस चीज़ को करने के लिए आपको सिंपल यहाँ पे आना है और यहाँ पे एक डी एफ बना लीजिए और पी डी डॉट यहाँ पे आप लोग कॉन जो Concat फंक्शन है उसको कॉल कर लीजिए।
Concat function, और इसके अंदर आप लोग पास कर सकते हो अपने सीरीज को, जो कि था आपका आ, क्लास डी और एक और था आपका क्लास ई। सो आप यहाँ पे क्लास डी और क्लास ई को पास कर सकते हो लिस्ट के अंदर, इन दोनों को आपने पास कर दिया। उसके बाद Concat जब आप करेंगे, डी एफ जब प्रिंट करेंगे तो आपके पास कुछ इस टाइप की वैल्यू आएगी। अभी आप देखो ये आ, एक रो वाइज प्रिंट हुआ है, ठीक है। तो इस चीज़ में आपको सिंपल एक्सेस को पास कर देना, जैसे मैंने अभी आपको बताया था डेटा फ्रेम के लिए एक्सेस में वन डाल दीजिए और दोबारा आप यहाँ करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे कि हमारे पास जीरो इंडेक्स पे ये आ चुका है और कुछ इस टाइप का हमारे पास डेटा शो हो रहा है। सो इसके अंदर भी आप लोग इग्नोर जो इंडेक्स नंबर होता है उसको फॉल्स ट्रू कर सकते हो, प्लस बाकी जो फंक्शंस है, बाकी जो हमारे मेथड्स है, इस चीज़ को आप लोग यूज कर सकते हो जो कि Concat के अंदर होता है। ओके, सो आज की वीडियो में हमने देखा कि कैसे आप लोग दो डेटा फ्रेम को या फिर दो से ज़्यादा हो और दो सीरीज को कैसे आप लोग कॉन्कैटनेट करते हो using row wise plus column wise. So आज के वीडियो बस इतना ही, मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।